हेलो चप्टर नमबर त्री की आज की वीडियो लेक्शर में हम कंटिनीव करेंगे टेक्स्बूक एक्सरसाइस क्वेशन नमबर थर्टी ओके तो यहां पर एक टेबल दिया हुआ और जिस यह टेबल में कुछ यहां पर हमें इंस्रिक्शन दिये हुए वह कडिंग हमें यहां नहीं पर कुछ एन्सर्स हमें यहां पर देना एक फर्स्न यहां पर टू क्रीट अब डेटा फ्रेम। जो पहरें यहां पर अलोडिरो indicates हमें क्या करना है एक के लीए करेंगे इंपोड में क्या इंपर पांदा जो एंड दी आपन घंड यहां पर आमने यहां पर कर हमने को लम सिया päर चैनте कर Irish रोस या पर हमने डेटा फ्रेम में क्रे रूपी 70,000 USD यह दिया और इंग इंग्नोर इंडेक्स यहां पर कर दिया है चले नेक्स यहां पर देख्टा है question number C जो दिया हुआ है okay question number C displays a maximum price of LG TV जो LG TV विसका maximum price तो जो स्प्रेंट लेंड डिफ.query okay item is equal to TV and company that is equal to यहां पर जस्त बता रहे है LG और क्या find out करना है maximum value जस्त यहां पर हमें find out करना है okay अभी exit क्या कर रहे है तो जस्त यहां पर दिया आइटम तो कि हमें जस्त कौन सा चाहिए तो कि TV दंड कॉंपनी LG rupees and USD तो यह जस्त हमें maximum value यहां पर find out करके शो कर रहा है चले next question number D जो दिया हुआ है to display the sum of all products okay तो exit query कैसे दिया है तो केसे simple है भई डाट यहां पर use कर रहे हैं sum okay तो companies यहां पर जितने यहां पर था आपने वह यहां पर देने आया एंड उसके बाद रूपीज का टोटल सम एंड यहां पर हमें शो करेगा and next आप देख सकता हैं तो कि df.rupes.sum usd.sum तो यह exit answer है वह नीचे भी हमें यहां पर शो कर आए okay question number E display the median of usd of a sony product तो exit यहां पर df.query company is equal to equal to you यहां पर sony print then d toke kaun sa है यहां पर toke usd and median find out करें तो यह जिस रमें यहां पर median value मिलेगा चले next question number 14 यहां पर दियावा है okay तो write the python statement for the following question and given the base of a given data set okay तो यह कुछ data set दिया वह और जो python statements हमें यहां पर देना है okay तो one by one start करते है to create about data frame तो जो यह table है okay exit यहां पर हमें data frame create करना है तो pandas यहां पर import करेंगे numpy करेंगे okay just यहां पर हमने mention किया और पूरा जितना भी टेबल में values था तो कौन साथ okay name एक यहां पर यह column then degree and the third one is score and बाकी हमने यहां पर records कर दिये हैं जो भी यहां पर अपने rows के records हैं okay तो df.pd.dataframe d okay कॉंसाइट कर रहे हम तो के d d means यहां पर यह जो हमने series create क्या हुआ था okay and the last में यहां पर df तो exit अपना output यह मिले गा हमें चले next question number b dya to print a degree and the maximum marks of each stream okay तो exit यहां पर क्या करें देखो print df data frame group by यहां पर करें degree okay and the next यहां पर क्या चाहिए हमें score चाहिए और exit क्या चाहिए तो क्या maximum value चाहिए तो bc का maximum value m tick का और mba का यह जो समय output में शो यहां पर कर सकता है okay अभी next में यहां पर to fill NN with a 76 यहां पर भी NN है वहां पर क्या प्रिंट होना चाहिए 76 ओके तो exit यहां पर हम देखे तो अपने जिस रेकोड में यहां पर यहां पर कांसा 76 यहां पर हमें फिल करके जिसने आपर output शो कर रहा है चले next to set index to name okay तो exit यहां पर देखो तो कि जिस क्या क्या डीएफ डॉट सेट इंडेक्स और नेम पहले यहां पर प्रुष किया कर रहे था हैं तो कि प्रिवेसान यहां पर हमें फिर्यां पर हमें इंडेक्स इंडेक्स की आँपर झैन नमबर एच इसनों and degree wise average okay again just देखें यहाँ पर the name and degree wise average marks of student तो exit क्या करें तो कि df.set index यहाँ पर name ओके और group by यहाँ पर क्या करें name and degree and display क्या करेंगे score और aggregate function क्या है यहाँ पर करेंगे mean तो exit यहाँ पर देखें तो name then and degree okay and क्या शोर कर रहा है यहाँ पर score okay and बाद में यहाँ पर यह जो value पूरा शो कर रहा है तो यह just value यहाँ पर mean शो कर रहा है तो आज के वीडियो lecture में यहाँ पर अपना chapter number three just यहाँ पर हम complete करते हैं next video lecture 7 chapter 9 new chapter start करेंगे chapter number four तब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोलिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तैंक्यू